हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel smart study for kids में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए कि आपको रोज़ आने वाली वीडियो टाइम पर मिल जाए। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आपको सबसे पहले बेसिक चीज़ें बताएंगे, ठीक है ना। इस वीडियो के माध्यम से आप किसी का नाम या एड्रेस या फिर किसी को मैसेज करना बड़े ही आसान तरीके से सीख सकते हैं। ये सबसे जो ये छोटे-छोटे बच्चे होते हैं इनको सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप बेसिक चीज़ें नहीं सीखेंगे तो आपको इंग्लिश बोलने में बहुत सारी कठिनाइयाँ आ सकती हैं। फ्रेंड्स, इसीलिए आपको छोटी-छोटी चीज़ें सीखना बहुत ज़रूरी है। ओके फ्रेंड्स, चलिए हम आगे देखते हैं और आप ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। जैसे यहाँ पे लिखा है स्वर और व्यंजन, है ना, स्वर एवं व्यंजन लिखा है। स्वर होते हैं आ से आहा तक और व्यंजन होते हैं का से ज्ञा तक। जब हमें इनकी स्पेलिंग पता होगी, है ना, का से ज्ञा तक, आ से आहा और बारहखड़ी की स्पेलिंग हमें बनेगी, तब हम जाके इंग्लिश सीख सकते हैं। चलिए फ्रेंड, जैसे यहाँ पे लिखा है आ, है ना, इसको हम धीरे से पढ़ते हैं। जैसे अगर बुक रीडिंग भी नहीं करना आता है किसी को, है ना, जैसे छोटे छोटे बच्चे हैं बुक रीडिंग करने में उनको थोड़ी कठिनाइयाँ होती हैं, तो पहले मात्राएं याद कीजिए, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे लिखा है आ, तो हम इसको छोटा आ नहीं बोलेंगे, अ। आ की स्पेलिंग क्या होती है, ए। अब यहाँ पे क्या है, बड़ा आ, है ना, बड़ा आ लिखा हुआ है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, आ, यानी इसको हम जोर से बोलेंगे आ। तो आ की स्पेलिंग क्या होती है, डबल ए। फिर यहाँ लिखा है छोटी ई, तो छोटी ई को हम बोलेंगे ई। ई की स्पेलिंग क्या होती है, आई। फिर ई, ई की स्पेलिंग होती है डबल ई। फिर उ, उ की स्पेलिंग होती है यू। फिर ऊ, ऊ की स्पेलिंग होती है डबल ओ। हमने यहाँ पे आपको ऋषि की स्पेलिंग नहीं बताई है क्योंकि उसका यूज ज़्यादा नहीं होता है, इसलिए। फिर यहाँ पे लिखा है ए, ए से एड़ी हम इसको पढ़ते हैं ना, ए से एड़ी, तो यहाँ पे हम इसको पढ़ेंगे ए। ए की स्पेलिंग क्या होती है, ई। फिर क्या लिखा हुआ है, आई, आई की स्पेलिंग होती है ए आई। फिर है ओ, ओ की स्पेलिंग होती है ओ। फिर लिखा है आओ, ओ की स्पेलिंग होती है ए यू। अंग, अंग की स्पेलिंग होती है ए एन। आहा, आहा की स्पेलिंग होती है ए एच। फ्रेंड्स, जब आपने बच्चों को पढ़ाइए तो सबसे पहले उन्हें आगे आ से आहा तक की स्पेलिंग अच्छी तरह से लर्न करवा दीजिए, है ना, याद करवा दीजिए। फिर इसके बाद का से ज्ञा तक याद करवाइए, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं का से ज्ञा तक की स्पेलिंग, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है क, का की स्पेलिंग क्या होती है? के। ख, खा की स्पेलिंग होती है के एच। गा, गा की स्पेलिंग होती है जी। घा, घा की स्पेलिंग होती है जी एच। अंगा का ज़्यादा यूज नहीं होता है, है ना। फिर जैसे यहाँ पे लिखा है चा, चा की सी एच। फिर छा, छा की सी डबल एच। जा, जा की जे, झा की जे एच। अइया का भी ज़्यादा यूज नहीं होता है, इसलिए हम आपको यहाँ पे नहीं बता रहे हैं। फिर है टा, टा की टी, ठा, ठा की टी एच, डा, डा की डी, ढा, ढा की डी एच। चलिए फ्रेंड, जैसे यहाँ पे लिखा है ता, ता की होती है टी, था की टी एच, दा की डी, धा की डी एच, ना की एन, पा की पी, फा की पी एच, बा की बी, भा की बी एच और मा की एम, या की वाई, रा की आर, ला की एल, वा की वी, शा की एस एच, सा की एस एच, सा की एस, एच सॉरी हा की एच, छा की के एस एच, त्रा की टी आर और ज्ञा की जी वाई। फ्रेंड्स, ये हो गया स्वर और व्यंजन की स्पेलिंग। इसे आप अपने बच्चों को अच्छे से सिखाइए। फिर इसके बाद हम आपको बारहखड़ी, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं बारहखड़ी की स्पेलिंग लिखी हुई है ना, यहाँ पे हम बारहखड़ी का से लिखे हैं, कहा तक की एक ही लाइन लिखे है का बस की। इसमें आपको हम बताएंगे आगे की स्पेलिंग कैसे बनाना है। जैसे यहाँ पे लिखा है का, का की स्पेलिंग तो आपको पता होती है कि एक का होती है ना। सबसे पहले हमें का की स्पेलिंग जानना है, ठीक है ना। का की स्पेलिंग क्या होती है? के होती है। तो सब में हम के लिख दिए, देखिए सब में के लिखा हुआ है, सब में के आ रहा है। फिर छोटा की स्पेलिंग क्या होती है? ए। फिर बड़ा की क्या होती है? डबल ए। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है कि जब बड़ा की मात्रा आए तो हम डबल ए लिखें, सिंगल ए भी लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे है छोटी की की के और आई, का की के और ई की स्पेलिंग हो गई आई। फिर है बड़ी की, का की के और बड़ी की स्पेलिंग होती है डबल ई। फिर इसी प्रकार लिखा है कु, कु की स्पेलिंग होती है के यू। फिर कु, इसको हम तेज से बोलेंगे कि बड़ा कु है तो कु, कु की स्पेलिंग होती है के डबल ओ कु। फिर के, के की स्पेलिंग है के ई। कै, कै की स्पेलिंग है के आई। को, को की स्पेलिंग है के ओ। कौ, कौ की है के ए यू। कंग की के ए एन और कहा की के ए एच। फ्रेंड्स, इसी प्रकार हम हम आपको आगे की स्पेलिंग बताना सिखाएंगे। अब हम के का के बाद हम आपको खा की स्पेलिंग बताएंगे। खा की स्पेलिंग हम किस प्रकार बनाएंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे लिख दिए ख, है ना, खा। यहाँ पे कितने हैं? तीन, तीन, छः और ये बारह होते हैं, ठीक है ना। तो हमें सबसे पहले हमें बारह खा लिख लेना है। कितने खा लिखेंगे? बारह खा। एक, फिर बड़ा खा लिख दीजिए, या फिर आप मात्राएं भी चढ़ाते जाइए। छोटी खी, बड़ी खी, छोटा खू, ये रहा बड़ा खू, फिर खे, ख, खो, खौ, खंग और ये खा। अब यहाँ पे हम आपको खा के स्पेलिंग, खा की स्पेलिंग क्या होती है? के एच होती है, ठीक है ना, के एच होती है खा की स्पेलिंग। तो सबसे पहले हम के एच लिख देंगे सब में, तो आप के एच सब में लिख दीजिए, क्योंकि के एच तो सब में आएगा, क्योंकि खा लिखा हुआ है। तो खा की स्पेलिंग क्या होती है? के एच। तो इन सब में हम के एच लिख देंगे ये। अब सिर्फ इसमें हमें मात्राएं की स्पेलिंग लगाना, जैसे छोटा की क्या होती है? ए, बड़ा की डबल ए, छोटी की आई, बड़ी की डबल ई, छोटा उ की यू, बड़ा उ की डबल ओ, ए की ई, ए की ए आई, ओ की ओ, औ की ए यू, अंग की ए एन और हा की ए एच। ओके, अगर इसी प्रकार आपको गा की, घा की बनाना है तो आप गा की स्पेलिंग पहले याद कीजिए। गा की स्पेलिंग क्या होती है? जी होती है, तो आप पहले जी लिख लीजिए, फिर उसके बाद आ से यहाँ तक की स्पेलिंग हमें इसमें लगा देनी है। जैसे यहाँ पे देखिए हम आपको चा की स्पेलिंग बना के दिखाते हैं, ठीक है ना, चा चम्मच की। <coughs> चा की स्पेलिंग हम आपको बताएंगे, जैसे छोटा चा, बड़ा चा, छोटी ची, बड़ी ची, छोटा चू और ये बड़ा चू, ठीक है। फिर चे, चे, चो, चौ, चन, ये चाह। अब चा की स्पेलिंग क्या होती है? सी एच होती है, तो हम आपको पहले सी एच बताएंगे। पहले आपको सी एच लिख लेना है। चा की स्पेलिंग सी एच होती है, तो हम सब सब में सी एच लिख देंगे। ये यहाँ पे भी सी एच, सब में सी एच आ जाएगा। फिर हम मात्रा के अनुसार इसमें स्पेलिंग लगाएंगे। छोटा आ की क्या होती है? ए, बड़ा की ये डबल ए, छोटी की आई, बड़ी की डबल ई, छोटा उ की यू, बड़ा उ की डबल ओ, ए की ई, ए की ए आई, ओ की ओ, औ की ए यू, अंग की ए एन और आ की ए एच।
फ्रेंड्स, इस प्रकार आप ज्ञा तक की स्पेलिंग आसानी से बना सकते हैं। अब हम इसी के अनुसार आपको स्पेलिंग बनाना सिखाएंगे कि हिंदी से इंग्लिश कैसे।
अब हम आपसे बनाते हैं।
इसमें आ से लेकर आ तक की मात्रा के कुछ शब्द हैं, है ना, कुछ उदाहरण लिए हैं, उसमें हम आपको स्पेलिंग बताएंगे कैसे बनाना है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं कमल, ठीक है ना, तो कमल हो जाएगा। तो पहले हमें का की स्पेलिंग लिखना है, जिसमें कोई मात्रा नहीं होती वो आ की, छोटा की मात्रा वाले शब्द उन्हें बोलते हैं। जैसे का की स्पेलिंग क्या होती है, के होती है, ठीक है ना, तो के के साथ क्या लगता है, ए। ये छोटा का है तो का की स्पेलिंग के, फिर छोटा माँ है तो एम ए, क्योंकि माँ की स्पेलिंग क्या होती है, एम ए। अल्लाह, अल्लाह लड्डू की स्पेलिंग क्या होती है, एल। तो ये हो गया कमल। फिर लिखा है क न क, कनक, तो का की स्पेलिंग क्या होगी, के ए एन की, सॉरी ना की एन ए, का की के, ये हो गया कनक। इसी प्रकार आप किसी भी नाम के स्पेलिंग बना सकते हैं। आप देखिए बड़ा की, है ना, बड़ा की मात्रा वाले शब्द दो लिखे हैं हम, तो इनकी स्पेलिंग कैसे लिखना है। जैसे लिखना है आर, है ना, सॉरी रा लिखा है, बड़ा रा है, तो हम यहाँ पे डबल ए लगाएंगे, आर डबल ए, क्योंकि बड़ा आ है तो रा की स्पेलिंग आर और बड़ा आ की डबल ए और माँ की क्या हो गई, एम। लेकिन यहाँ पे ज़रूरी नहीं होता कि हम डबल ए हमेशा लिखें, ठीक है ना, तो हम ए भी लिख सकते हैं, आर ए एम राम, ठीक है। फिर क्या लिखा हुआ है, चावल, तो चा, बड़ा चा लिखा है तो हम बड़ा चा, चा चम्मच की सी एच लिखेंगे। फिर बड़ा की मात्रा की स्पेलिंग डबल ए, वा की वी ए और ला की एल। पहले हम सीखने के लिए डबल ए का यूज कर सकते हैं, फिर जब आपसे बनने लगे तो आप डबल ए की जगह सिंगल ए कर सकते हैं। फिर ये छोटी की मात्रा वाली, ये छोटी की मात्रा है, जैसे लिखा हुआ है दिन, है ना, तो पहले हमें दा की स्पेलिंग देखना है। दा की स्पेलिंग क्या होती है, डी। फिर छोटी की स्पेलिंग क्या बताए थे, आई, और ना की स्पेलिंग होती है एन, दिन। फिर लिखा हुआ है किताब, किताब में पहले हम का लिखेंगे, का की स्पेलिंग क्या होती है, के। फिर छोटी की स्पेलिंग आई टी, सॉरी ता की टी और बड़ा की ए और बा की बी, तो ये हो जाएगा किताब। यहाँ पे आप डबल ए हटा भी सकते हैं, ए के भी कर सकते हैं, के I T A B, किताब। फिर बड़ी ई की मात्रा देखिए, जैसे यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा लगी है खीर, तो पहले हम खा के स्पेलिंग लिखते हैं, तो खा की स्पेलिंग क्या हो गई, के एच। फिर बड़ी ई की स्पेलिंग क्या है, डबल ई, और रा, रा सी की स्पेलिंग हो गई आर, खीर। फिर लिखा हुआ है जैसे यहाँ पे कबीर, तो पहले हम का की स्पेलिंग लिखेंगे के ए, बाकी बी, फिर डबल ई की, सॉरी बड़ी ई की डबल ई और रा की आर, कबीर।
फिर है छोटा ओ की मात्रा वाले शब्द, है ना, जैसे कुल, कुल है और कुसुम। तो कुल का की के, छोटा ओ की यू और एल सॉरी ला की एल, कुल। फिर है कुसुम, का की के, छोटा ओ की यू, फिर सा की एस, छोटा ओ की यू और माँ की एम, कुसुम। फिर है बड़ा ऊ की मात्रा वाले शब्द, जैसे लिखा है धूप, ठीक है, इसे हम तेज से बोलेंगे धूप और झूलना, झूलना। धूप, धा धनुष की स्पेलिंग क्या हो गई? डी एच और बड़ा ओ की डबल ओ और पा की पी, धूप। फिर है झा, झा झंडे की स्पेलिंग जे एच, बड़ा ओ की डबल ओ, एल की ला, झूल ना, ठीक है ना, जिसे हम झूला झूलना बोलते हैं, तो ये हो गया झूलना। फिर ए की मात्रा वाले हैं, ठीक है ना, ए जैसे ठेला, ठा की स्पेलिंग क्या होती है? टी एच, ए की ई और ला की एल और बड़ा की डबल ए, ठेला। यहाँ पे हम एक भी ए लिखा सकते हैं ना, T H E L A, ठेला। फिर है झमेला, झा के स्पेलिंग जे एच झ, फिर माँ की माँ एम, ए की ई, एल की ला और सॉरी ला की एल और ये डबल ए, झ मे ला, ठीक है ना, ये ए की मात्रा होगी। अब हम आपको ए की मात्रा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है बैल, तो बा की स्पेलिंग क्या होती है? बी, और ए, ए की स्पेलिंग क्या होती है? ए आई ए और ला एल, है ना, ला की स्पेलिंग एल, बैल। फिर तैरना, ता, ता की स्पेलिंग टी, ए की स्पेलिंग ए आई, आर की स्पेलिंग रा, तैर ना, ठीक है। फिर ओ की मात्रा वाले मोल और कोमल, मोल, माँ की स्पेलिंग एम, ओ, ओ की स्पेलिंग ओ, है ना, ओखली की स्पेलिंग ओ ही होती है, और लाल लड्डू की स्पेलिंग एल, मोल। फिर है कोमल, का की स्पेलिंग के, ओ की स्पेलिंग ओ, एम की स्पेलिंग सॉरी माँ की स्पेलिंग एम, फिर ए और लाल लड्डू की एल, कोमल। फिर है औ, औरत, है ना, ये औ की मात्रा है, जौर, जा के स्पेलिंग जे, औ की ए यू, जौ और आर एस की आर, जौर। फिर है गौरव, ग के स्पेलिंग जा सॉरी गा की स्पेलिंग जी और औ की स्पेलिंग ए यू, रा की आर ए और वा की वी, गौरव। फिर है अंग की मात्रा वाले, ठीक है ना, अंत, तो इसकी क्या होती है, अंग की स्पेलिंग क्या होती है? ए एन होती है, तो हम यहाँ पे ए एन लिख देंगे और ताकि टी, अंत।
ठीक है ना। फिर अंगूर, तो अंग की स्पेलिंग लिखेंगे अंग, फिर गूर, गा की जी, फिर ये कौन सी मात्रा है, छोटा बड़ा ऊ है ना, तो बड़ा ऊ की स्पेलिंग डबल ओ, रा राशि की आर, अंगूर। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को आप अपने दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। Okay friends, thank you.